Okay, so hello everyone, welcome to the 16th lecture of design of a steel structure, and in today class I am going to start a new topic, that is design of welded connection, है ना, design of welded connection. So ये है जो आपका रिवेटेड कनेक्शन या बोल्टेड कनेक्शन की तुलना में इसका जो आपका एनालिसिस है वो क्या है, सिंपल है, है ना। एनालिसिस क्या है, सिंपल है, है ना। बट सिंपल है फिर भी आपको इसको क्या होगा, आपको समझना होगा इसका बेसिक कंसेप्ट क्या है welded connection का, जो भी इसमें कंसेप्ट इन्वॉल्व होगा उसको आपको क्या करना होगा, समझना होगा अच्छे से, है ना। सो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। सबसे पहली बात कि आपका माइंड में आना चाहिए कि सर welded connection आखिर पिक्चर में आया क्यों, है ना। welded connection का हम लोग यूज क्यों कर रहे हैं, रिवेटेड कनेक्शन में ऐसा क्या प्रॉब्लम था या फिर रिवेटेड या बोल्टेड कनेक्शन में क्या प्रॉब्लम था। तो आपको मैं पहले ही बता चुका हूँ कि जो आपका सबसे पहले है जो रिवेट यूज में आया था, उसके बाद है जो आपका बोल्ट आया, फिर है जो वेल्ड आया, मतलब एक दूसरे का क्या है, इम्प्रूव्ड रूप है, एक दूसरे का क्या है, इम्प्रूव्ड वर्जन है, है ना। सो हम देखेंगे कि आखिर रिवेट में क्या-क्या उसका मतलब उसमें क्या डिसएडवांटेजेस था, उसमें क्या-क्या कमियां थी जिसके कारण है जो हमें welded connection का यूज में लाना पड़ा, है ना। सो सबसे पहले देखेंगे disadvantages of रिवेटेड कनेक्शन, उसमें उसकी क्या ड्रॉबैक थी, उन चीज़ों को हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले कवर करेंगे, है ना। So disadvantage of riveted connection सबसे पहले हम कवर करते हैं, क्या-क्या रिवेटेड कनेक्शन में डिसएडवांटेज था। Now I am going to discuss first point. First point क्या बोलता है, फर्स्ट पॉइंट बोल रहा है कि it creates high level of noise pollution, it creates high level of noise pollution, है ना। क्योंकि रिवेटिंग में क्या करते थे, हैमरिंग वगैरह का यूज करते थे, तो हैमरिंग करने से क्या होता था आपका, अ, मतलब कि, अ, नॉइज पॉल्यूशन काफ़ी ज़्यादा होता था, है ना, नॉइज पॉल्यूशन काफ़ी ज़्यादा होता था। सो नेक्स्ट है जो आपका टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है, ये क्या है, हम बोल सकते हैं कि जो रिवेटेड कनेक्शन है वो क्या है, टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है, है ना। रिवेटेड कनेक्शन क्या है, टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है। नेक्स्ट पॉइंट, चूँकि टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस इसलिए बोल रहे हैं कि सपोज कीजिए कि कोई स्ट्रक्चर है उसमें है जो आपको हज़ारों रिवेट्स की ज़रूरत पड़ती है, हज़ारों रिवेट्स की ज़रूरत पड़ती है, हैं? तो जितना नंबर ऑफ ज़्यादा रिवेट इंस्टॉल करना होगा उसी के अनुपात में हमें क्या करना होगा, उसी के अनुसार है जो हमें, आ, आपको मैन पावर का इन्वॉल्वमेंट करना होगा, मैन पावर का क्या करना होगा, इन्वॉल्वमेंट करना होगा, नहीं। So next one is replacement and reuse not possible. Third point है जो क्या है, replacement and reuse are not possible.
थर्ड पॉइंट मैं यहाँ पे लिखा हूँ कि replacement and reuse not possible, है ना। जैसे बोल्ट है, है ना, तो बोल्ट में क्या कर सकते हैं, अगर सपोज कीजिए कि कोई बोल्ट और नट में कोई एक है जो अगर डिफेक्टेड हो गया तो उसको हम चेंज कर सकते हैं, उसको हम चेंज कर सकते हैं। लेकिन यदि रिवेट एक बार डिफेक्टेड हो गया तो उसको आप चेंज नहीं कर सकते हैं, है ना। मतलब उसको प्रॉपर है जो आपको मतलब उसको है जो हम क्या करना पड़ेगा, डिसरिगार्ड करना पड़ेगा उसको, मतलब फेंकना पड़ेगा आपको, है ना। So replacement and reuse are not possible. Third point क्या है आपका, replacement and reuse are not possible, है ना। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हीटिंग इज रिक्वायर्ड। क्योंकि रिवेट इंस्टॉल करने से पहले क्या करना पड़ता था, अगर हॉट ड्रिवन रिवेट हम यूज कर रहे हैं तो उसको क्या करना पड़ता था, हीटिंग करना पड़ता था, नहीं उसको हीट करना पड़ता था। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, नेक्स्ट पॉइंट बोलता है more skilled labour is required, more skilled labour is required, है ना। क्योंकि रिवेट है जो इंस्टॉल करने के लिए क्या चाहिए आपको, स्किल्ड लेबर की ज़रूरत पड़ती है। तो ये सब इसके क्या था, disadvantages था। ये सब आपका इसका क्या है, disadvantages है, है ना। ये सब इसका क्या है, disadvantages है। अब देखिए एंड लास्ट वन है जी लेबर कॉस्ट इज हाई, है ना। क्योंकि यहाँ पे मैंने बताया कि ये क्या है, टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है। तो जितना ज़्यादा टाइम लगेगा उतना ज़्यादा हमें मैन पावर पे क्या करना पड़ेगा, इकोनॉमी को है जो स्पेंड करना पड़ेगा, खर्च करना पड़ेगा, है ना। उतना ज़्यादा क्या होगा, मनी का एक्सपेंडिचर बढ़ेगा। सो लेबर कॉस्ट क्या होगा, हाई होगा इसमें। तो ये सब इसका क्या था, डिसएडवांटेज था। ये सब इसका क्या है, डिसएडवांटेज है, है ना। अब देखते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट है जो आपका क्या है, वेल्डिंग है, है ना। अब हम देखते हैं कि वेल्डिंग होता क्या है। सबसे पहले स्टार्ट करेंगे कि व्हाट इज वेल्डिंग, वेल्डिंग आप किसको बोलेंगे। सो डेफिनेशन मैं यहाँ पे लिख रखा हूँ, कहता है welding is a process of connecting pieces of metal by application of heat. अगर इसकी डेफिनेशन की बात किया जाए तो डेफिनेशन क्या बोलता है, डेफिनेशन बोलता है कि welding is a process of connecting pieces of metal by application of heat, by application of heat, है ना। इसमें क्या होगा, क्योंकि दो मेटल को यदि वेल्ड करना होगा, दो मेटल को यदि वेल्ड करना होगा तो क्या करना होगा, यहाँ पे हमें इलेक्ट्रोड लाना होगा। यहाँ पे आपको क्या करते हैं, वेल्डिंग इलेक्ट्रोड लाते हैं और उसके बाद इसमें क्या करते हैं, वेल्डिंग इलेक्ट्रोड लाते हैं। उसके बाद जब मेटल में इसको हम मेटल के पास जब इसको हम टच करते हैं तो क्या होता है, स्पार्किंग होता है। क्या होता है, स्पार्किंग होता है। उसके कारण क्या होता है, हीट जनरेट होता है। उसके कारण क्या होता है, हीट जनरेट होता है, नहीं। और उस हीट के कारण क्या होता है, मेटल है जो मेल्ट होता है। मेटल क्या होता है, मेल्ट होता है। और उसके बाद फिर क्या होता है, उसका कूलिंग हो जाता है। इस तरह से दोनों के बीच में क्या होता है, बॉन्ड का क्रिएशन होता है। दोनों के बीच में एक बॉन्ड का क्रिएशन होता है ना। So welding is a process of connecting pieces of metal by application of heat, by application of heat. इसमें किसकी जरूरत पड़ती है, हीट की जरूरत पड़ती है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं।
कहता है during welding a metallurgical bond is form between two pieces, a metallurgical bond is form between two pieces, है ना। क्योंकि एक पीस वन है, एक क्या है, दो है, है ना, मेटल वन एंड मेटल टू, दोनों के बीच में क्या आ रहा है, एक बॉन्ड का फॉर्मेशन हो रहा है, एक बॉन्ड का फॉर्मेशन हो रहा है जिसको हम बोल रहे हैं मेटलर्जिकल बॉन्ड। मेटलर्जिकल बॉन्ड का एग्जैक्ट मीनिंग क्या है, मेटलर्जिकल बॉन्ड का आपका एग्जैक्ट मीनिंग है कि bond between the two metal, bond between the two metal, है ना, bond between the two metal. So during welding a metallurgical bond is form between two pieces, between two pieces, है ना। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। सो नेक्स्ट पॉइंट बोलता है कि कहता है the bond has same physical and mechanical properties as the parent metal, as the parent metal. Bond has the same physical and mechanical properties as the parent metal, as the parent metal. This bond has the same physical and mechanical property as the parent metal, है ना। जो भी आपका बॉन्ड का क्रिएशन होगा, वेल्डिंग के कारण जो भी बॉन्ड का क्रिएशन होगा, वो उसका जो फिजिकल और मैकेनिकल प्रॉपर्टीज होगा वो क्या होगा, पेरेंट मेटल के बराबर होगा। जैसे सपोज कीजिए यहाँ पे एग्जांपल में देखिए, ए मेटल वन है, ए क्या है, मेटल वन है, और एक क्या है, टू है। इसको बोलते हैं पेरेंट मेटल। क्या बोलते हैं इसको, पेरेंट मेटल बोलते हैं ना, इसको पेरेंट मेटल बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, पेरेंट मेटल। अब देखिए ये क्या हो गया, पेरेंट मेटल, है ना, parent metal one, parent metal two. उसके बाद क्या करेंगे, दोनों को हमें वेल्ड करना है, दोनों को हमने वेल्ड किया तो ये बोल, ये लाइन यही बोलता है कि this bond has the same physical and mechanical property as the parent metal. जो भी फिजिकल और मैकेनिकल प्रॉपर्टी ये दोनों पेरेंट मेटल का होगा, सेम फिजिकल प्रॉपर्टी किसका होगा, ये वेल्ड का होगा। इसको थर्ड बोल देते हैं, है ना, इसको टू बोलते हैं, इसको थर्ड बोलते हैं। तो ये तीनों का क्या होगा, ये दोनों तो ऑलरेडी पहले से दोनों का फिजिकल प्रॉपर्टी सेम था, लेकिन वेल्डिंग करने के बाद जो यहाँ पे एक नया बॉन्ड का क्रिएशन हो रहा है उसका फिजिकल प्रॉपर्टी और पेरेंट मेटल का फिजिकल प्रॉपर्टी दोनों का मैकेनिकल और फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या होगा, सेम होगा, है ना। दोनों का मैकेनिकल और फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या होगा, सेम होगा। ये इसका एग्जैक्ट मीनिंग है। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है आपका advantages and disadvantages of welded joint. Advantages and disadvantages of welded joint, क्या क्या एडवांटेज और डिसएडवांटेज है वेल्डेड जॉइंट का, है ना, वो हम अब कवर करेंगे, ठीक है। क्योंकि ये जो क्वेश्चन है आपका सेमेस्टर में भी आता है और कंपटीशन में भी आता है, तो इसको हम अभी कवर कर लेंगे क्या क्या इसका एडवांटेज है। नाउ वन बाय वन करके देखेंगे और उसके बाद इसको पॉइंट को है जो समझते जाना है, पॉइंट को आपको क्या करना है, समझना है, है ना, अदरवाइज आपको प्रॉब्लम हो जाएगा। चलिए सो सबसे पहले एडवांटेज कवर करेंगे। सबसे पहले क्या कवर, कवर करेंगे, advantages कवर करेंगे, कवर करेंगे किसका, रिवेट जॉइंट्स का। किसका, रिवेट का, है ना। रिवेट का हम लोग सबसे पहले एडवांटेज है जो कवर करेंगे, है ना। सो कहता है कि welded joints are more economical than riveted और bolted joints, then riveted और bolted joints. Welded joints are more economical than riveted और bolted joints because in welded joints no covers are required, no covers are required, है ना। क्योंकि जब हम रिवेटिंग कर रहे थे या फिर बोल्टिंग करते हैं तो वहाँ पर क्या होता है, एक्स्ट्रा कवर प्लेट की जरूरत पड़ती है। एक्स्ट्रा कवर प्लेट की क्या पड़ती है, जरूरत पड़ती है, है ना। एक्स्ट्रा कवर प्लेट की जरूरत पड़ती है। जबकि वेल्डिंग में ऐसा कोई कवर प्लेट की जरूरत है नहीं। वेल्डिंग में ऐसा कोई भी कवर प्लेट की क्या है, जरूरत नहीं है, नहीं। वेल्डिंग में ऐसा कोई भी कवर प्लेट की जरूरत नहीं पड़ती है। So welded joints are more economical than riveted और bolted joint because in welded joints no covers are required. Welded joint में क्या होता है, कोई भी कवर की जरूरत नहीं पड़ती है, नहीं। ओके, सो देखिए सेकंड पॉइंट देखते हैं। सेकंड पॉइंट क्या कहता है, सेकंड पॉइंट बोलता है कि as no holes are required for welding, no holes are required for welding, the structural members are more effective in taking load, more effective in taking load, है ना। देखिए एक्चुअली हो क्या रहा है, जब हम रिवेट का डिजाइन कर रहे थे तो वहाँ पर रिवेट को फिट करने के लिए क्या करना पड़ रहा था, होल करना पड़ रहा था, मेंबर में होल करना पड़ रहा था। उसके कारण क्या हो रहा था कि नेट एरिया आपका रिड्यूस हो जा रहा था, नहीं, नेट एरिया आपका क्या हो रहा, हो जा रहा था, मतलब रिड्यूस हो जा रहा था, नहीं। तो उसके कारण क्या हो रहा था, लोड कैरिंग कैपेसिटी है जो रिड्यूस हो जाता था, मेंबर का लोड कैरिंग कैपेसिटी क्या हो जाता था, रिड्यूस हो जाता था। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है, इस केस में आपका क्या है, कहता है as no holes are required for welding the structural members are more effective in taking load. क्योंकि वेल्डिंग के लिए क्या है, कोई होल करने की जरूरत है नहीं, है ना। सो इस केस में क्या होगा आपका, मतलब लोड कैरिंग कैपेसिटी क्या होगा, इंक्रीज हो जाएगा। लोड कैरिंग कैपेसिटी क्या होगा, इंक्रीज होगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। थर्ड पॉइंट बोलता है कि overall weight of the structure is reduced, overall weight of the structure is reduced, है ना। ये कैसे समझ सकते हैं इस पॉइंट को, क्योंकि देखिए वहां पे आपको कवर वगैरह यूज कर रहे थे, वहां पर है जो कवर यूज कर रहे थे तो मतलब रिवेटेड कनेक्शन में कवर यूज करने से क्या होता था, ओवरऑल स्ट्रक्चर का जो वेट, स्ट्रक्चर का जो वेट था वो इंक्रीज कर जा रहा था, नहीं, ओवरऑल स्ट्रक्चर का जो वेट था वो क्या कर जा रहा था, इंक्रीज कर जा रहा था। लेकिन इस केस में कोई कवर वगैरह ऐसा यूज कर नहीं रहे, तो ओवरऑल आपका वेट क्या होगा, रिड्यूस हो जाता है। ओवरऑल वेट अगर बात की करें तो क्या होगा, स्ट्रक्चर का रिड्यूस होगा। थर्ड आपका बेनिफिट आपका ए हुआ, एडवांटेज ए हुआ। फोर्थ वन देखते हैं। फोर्थ वन कहता है कि welded joints are more rigid than riveted joints, welded joints are more rigid than riveted joints, है ना।
क्योंकि रिवेट क्या था, रिवेट, रिवेट में आपको क्लियरेंस था। रिवेट में क्या होता था, रिवेट का जो नॉमिनल डाया और होल का डाया दोनों में क्या था, क्लियरेंस था। आपको पता है कि जब नॉमिनल डाया 25 एम एम तक था तब हम क्लियरेंस 1.5 ले रहे थे, और 25 एम एम के बाद आप क्लियरेंस कितना ले रहे थे, 2 एम एम ले रहे थे, है ना। तो उस कारण क्या हो रहा था कि आपका जो ज्वाइंट है वो कम्प्लीटली रिजिड नहीं बन पा रहा था, है ना, वो ज्वाइंट है जो कम्प्लीटली रिजिड नहीं बन पा रहा था। लेकिन यहाँ पे क्या होगा, वेल्डिंग क्या होगा, कम्प्लीटली रिजिड होगा, कम्प्लीटली रिजिड होगा। So welded joints are more rigid than riveted joint. Fourth point हो गया क्लियर। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, कहता है due to fusion of two metal, fusion means melt होना, फ्यूजन मीन्स मेल्ट होना, है ना। So due to fusion of two metal pieces the structure obtained is continuous, structure obtained is continuous, नहीं, क्योंकि देखिए दो मेटल को जब आप वेल्डिंग करते हैं तो वेल्डिंग करने के बाद, जैसा कि प्रीवियस स्लाइड में हम लोगों ने देखा, दो मेटल को आपने वेल्ड किया और वेल्ड करने के बाद, वेल्ड करने के बाद क्या हुआ, इस पे जो भी रफ एरिया बनता है उसको क्या करते हैं, ग्राइंडर के हेल्प से क्या करते हैं, स्मूथ बना देते हैं। ग्राइंडर के हेल्प से क्या करते हैं, इसको स्मूथ बना देते हैं, है ना। स्मूथ बनाने के बाद ये ऐसा सरफेस आपका यहाँ पे दिखेगा कि आप कंपेयर नहीं कर पाएंगे 1 और 2 में, है ना। मतलब ऐसा लगेगा कि यहाँ कुछ है जो वेल्डिंग वगैरह भी नहीं किया गया है, है ना। थ्रू आउट द क्या हो जाएगा, सरफेस आपका स्मूथ हो जाएगा। तो इस पॉइंट का वही मतलब है, कहता है due to fusion of two metal pieces the structure obtained is continuous. Structure क्या होता है, कंटिन्यूअस होता है। जबकि रिवेटेड जॉइंट्स में क्या था, होल क्रिएशन के कारण कंटिन्यूअस स्ट्रक्चर नहीं बन रहा था, नहीं, रिवेटेड जॉइंट में होल क्रिएशन के कारण कंटिन्यूअस स्ट्रक्चर वो नहीं बन रहा था। Fifth point I have written here, fusion means क्या होता है, मेटल, मेटल को मेल्ट ही क्या, मेटल का मेल्ट होना ही क्या कहलाता है, फ्यूजन कहलाता है। मेटल का मेल्ट होना क्या कहलाता है, फ्यूजन कहलाता है। जो कि दो मेटल को आप वेल्डिंग जब करेंगे तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, ये जो सरफेस है इसको मेल्ट करना पड़ता है, दोनों तरफ से इसको क्या करना होगा, मेल्ट करना होगा। तो ये प्रोसेस को बोलते हैं फ्यूजन, है ना। Melting of metal is known as fusion, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, welded joint gives better architectural appearance, है ना। अगर सुंदरता की बात किया जाए तो स्ट्रक्चर है जो वेल्डेड जॉइंट में क्या होता है, ज़्यादा अच्छा दिखता है। क्यों? क्योंकि इसमें कंटिन्यूटी है, इसमें क्या है, कंटिन्यूटी है। रिवेटेड में, बोल्टेड में उतना अच्छा आपको अपीयरेंस मतलब लुक है जो उतना अच्छा नहीं होता है जितना कि वेल्डेड जॉइंट में होता है। तो फिफ्थ सिक्स पॉइंट आपका यही हो गया, welded joint gives better architectural appearance, better architectural appearance. Next point देखिए, next point I have written here, welding process creates less noise pollution, है ना। रिवेट में आपका क्या हो रहा था, काफी नॉइज पोल्यूशन होता था, किसके कारण, ड्यू टू हैमरिंग एक्शन के कारण। ड्यू टू हैमरिंग एक्शन क्या होता था, नॉइज पोल्यूशन वहां पे बहुत ज्यादा होता था, है ना। जबकि यहाँ पे क्या है आपका, चूंकि यहाँ पे कोई हैमरिंग वगैरह कर नहीं रहे हैं, है ना, सो यहाँ पे नॉइज पोल्यूशन क्या होगा, कम होगा, है ना। हम ये नहीं बोल रहे हैं कि कंप्लीटली, कंप्लीटली नॉइज पोल्यूशन को हम यहाँ पे रिमूव कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जब स्पार्क होता है मेटल, जब इलेक्ट्रोड होता है जो मेटल से, मेटल के टच में आता है तो क्या होता है, स्पार्किंग होता है, तो उस स्पार्किंग के कारण क्या होता है, हल्का नॉइज है जो क्रिएट होता है। लेकिन अगर रिवेट से, रिवेटिंग प्रोसेस से इसका आप कंपेरिजन करते हैं तो रिवेटिंग प्रोसेस के तुलना में क्या होगा, यहाँ पे आपका नॉइज पोल्यूशन कम होगा। इस पॉइंट का एग्जैक्ट मीनिंग ये है। थोड़ा थोड़ा आप समझ के अगर याद करते हैं तो काफ़ी ईजी हो जाएगा याद करना, है ना। So welding process creates less noise pollution as compare to riveting process, as compare to riveting process. Next one देखते हैं। Next one, the speed of erection. कोई भी स्ट्रक्चर खड़ा करने का जो स्पीड होगा, मतलब स्ट्रक्चर को इरेक्शन बोले या फैब्रिकेशन बोले या फैब्रिकेशन बोले, तो स्पीड ऑफ द इरेक्शन और fabrication is higher with the welding process, है ना। क्योंकि रिवेटिंग और बोल्टिंग में क्या हो क्या हो रहा था, टाइम लग रहा था, लेकिन वेल्डिंग में क्या होगा, उन दोनों के कंपेरिजन में क्या होगा, कम टाइम लगेगा, है ना। सो इसीलिए मैंने ये पॉइंट लिखा है कि the speed of the erection और fabrication is higher with the welding process, है ना। मतलब स्ट्रक्चर आप काफ़ी तेज़ी से इसमें बना पाएंगे, इसका एग्जैक्ट मीनिंग ये है, स्ट्रक्चर है जो काफ़ी तेज़ी से आप इसमें बना पाएंगे। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, नेक्स्ट पॉइंट कहता है कि the efficiency of the welded joint is more than that of the riveted joint. ये तो होना ही था, ये तो होना ही था। जो रिवेटेड वेल्डिंग ज्वाइंट का एफिशिएंसी होगा वो क्या होगा, रिवेटेड जॉइंट्स और बोल्टेड जॉइंट्स की तुलना में क्या होगा, काफ़ी ज़्यादा होगा, है ना। So efficiency of the welded joint is more than that of the riveted joint. Total कितना पॉइंट हो गया, नाइन पॉइंट हो गया, है ना, टोटल नाइन पॉइंट हो गया, ठीक है। अब देखिए, in spite of various advantages there are some disadvantages of welding process, है ना, which I am going to discuss. अब क्या है, इतना सारा एडवांटेज मैंने बताया, इसका मतलब ये नहीं है कि इसमें डिसएडवांटेजेज नहीं है, इसमें भी कुछ ना कुछ क्या है, डिसएडवांटेज है। अब क्या-क्या डिसएडवांटेज है उसको हम लोग वन बाय वन करके डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो देखिए, फर्स्ट डिसएडवांटेज बोलता है कि more skill personnel, personnel means person का ये मतलब एक तरह से प्लूरल फॉर्म है, है ना। So more skilled personnels are required, more skilled personnel are required for making weld in metal, making weld in metal, है ना। आप लोग भी फर्स्ट सेमेस्टर में या फर्स्ट ईयर में है जो वेल्डिंग किए होंगे, है ना, वहाँ पे क्या होता है, काफ़ी प्रॉब्लम आता है। इलेक्ट्रोड है जो मेटल के साथ चिपक जाता है, नहीं, इलेक्ट्रोड है जो मेटल के साथ चिपक जाता है, क्योंकि एक प्रॉपर डिस्टेंस है जो दोनों में मेंटेन करना होता है, वो डिस्टेंस हम लोग मेंटेन नहीं कर पाते हैं, जिसके कारण क्या होता है, वो चिपक जाता है। लेकिन जो स्किल्ड पर्सन है, है, जो वेल्डर है, जो वेल्डर है वही उसका यही काम है, है ना। जो आईटीआई वगैरह ये सब करते हैं, वो आईटीआई जो होता है इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट वगैरह होता है, उसमें ये सब है जो प्रॉपर वे में सिखाया जाता है, ठीक है। So more skilled personnel are required for making weld in the metal. Next point देखिए, नेक्स्ट पॉइंट कहता है the inspection of welded joint is difficult and expensive, and expensive. इसका मतलब क्या है मैं समझा देता हूँ। देखिए, जब आप दो मेटल के बीच में वेल्ड करेंगे तो उसको क्या होता है, चेक किया जाता है कि प्रॉपर वेल्डिंग हुआ है या नहीं हुआ है। उसके लिए दो तीन टाइप का टेस्ट होता है, जैसे ड्राई टेस्ट होता है, है ना, वेट टेस्ट होता है, ठीक है। तो ये सब है जो काफ़ी क्या होता है, एक्सपेंसिव होता है। दूसरी बात कि आपका सुपर, सुपरसोनिक आपका जो मतलब पल्स वेलोसिटी होता है उससे भी करते हैं, है ना। जैसे दो मेटल के बीच में आपने क्या किया है, सपोज कीजिए वेल्डिंग किया है, तो यहाँ पे एक डिवाइस होता है जिसको आप टच में लाएंगे तो वो क्या देगा, वो अगर इस तरह से कुछ है जो वेव का क्रिएशन हो रहा है, मतलब इसमें डिफेक्ट है, लेकिन यदि क्लियर है जो इस तरह से जा रहा है, स्ट्रेट लाइन जा रहा है वेव, तो इसका मतलब इसमें कोई डिफेक्ट नहीं है, मतलब वेल्डिंग है जो काफ़ी अच्छा से किया गया है, ठीक है। लेकिन अगर इस तरह से कुछ है जो एक मशीन होता है, एक क्या होता है, मशीन होता है, है ना, जिसमें है जो यहाँ पे टच करने से क्या होता है, वेव का क्रिएशन होता है। अगर वेव है जो स्ट्रेट लाइन है, इसका मतलब वेल्डिंग है जो काफ़ी अच्छा से किया गया है, मतलब कोई इसमें डिफेक्ट नहीं है, डिफेक्ट फ्री है। लेकिन यदि उसमें कुछ वेव क्रिएशन हो रहा है, इसका मतलब उसमें डिफेक्ट है, ठीक है। तो ये सब काफ़ी होता है, कॉस्टली डिवाइस होता है, है ना। मैंने चूँकि, अ, साइट पे काम किया है तो वहाँ पे ये सब है जो मैं खुद है जो लेबर से मैं ये सब मतलब खुद करवाया हूँ वहाँ पे, है ना, वहाँ पे है जो खुद मैं करवाया हूँ, तो ये सब आइडिया है मुझे। दूसरी बात कि और टेस्ट होता है, ड्राई टेस्ट बोलते हैं। ड्राई टेस्ट में क्या करते हैं कि सपोज कीजिए कि दो मेटल के बीच में आपने क्या किया है, वेल्डिंग किया है, दो मेटल के बीच में आपने वेल्डिंग किया है, तो क्या होगा, जैसे सपोज कीजिए एक मेटल ए है और दूसरा मेटल है जो ए है, दूसरा मेटल आपका ए है, ठीक है, एक मेटल ए है, दूसरा मेटल ए है, आपने क्या किया, दोनों को वेल्ड कर दिया। अब एक तरफ क्या होता है, लाइट जलाते हैं, इसमें क्या होता है, एक तरफ लाइट जलाते हैं, अगर दूसरे तरफ कुछ भी लाइट क्रॉस नहीं कर रहा है, इसका मतलब वेल्डिंग क्या है, परफेक्ट है, है ना। सेकेंड थिंग, एक होता है आपका पेनेट्रेशन टेस्ट करते हैं, है ना, एक है जो पेनेट्रेशन टेस्ट करते हैं, आपका स्प्रे किया जाता है वेल्डिंग के एक साइड, जैसे ए मेटल है, आपने वेल्डिंग किया तो एक साइड क्या होगा, वेल्डिंग करने के बाद है जो यहाँ पे स्प्रे करते हैं, अगर स्प्रे इसके अपोजिट साइड में क्रॉस नहीं कर पाया, अगर स्प्रे इसके अपोजिट साइड में क्रॉस नहीं कर पाया, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब वेल्डिंग है जो परफेक्ट किया गया है, वेल्डिंग है जो परफेक्ट किया गया है। लेकिन यदि इधर आपने स्प्रे किया और इसके अपोजिट साइड में क्रॉस कर गया, इसका मतलब क्या है, उसमें कुछ है जो होल रह गया है, उसमें कुछ है जो होल रह गया है, तो फिर वापस उसको वेल्ड करते हैं। ये तब तक करते हैं जब तक कि कंप्लीटली है जो होल है जो फुल फिल, फिल होल है जो फिल नहीं हो जाए, है ना। तो ये सब इसका मतलब है। The inspection of the welded joints is difficult and expensive, इसीलिए डिफिकल्ट बोला जा रहा है और एक्सपेंसिव बोल रहा है। तो ये क्या है, एक, ये एक टाइप का इसका डिसएडवांटेज है, नहीं, एक टाइप का क्या है, इसका डिसएडवांटेज है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, नेक्स्ट पॉइंट कहता है कि the internal stresses are induced in the metal due to uneven heating and cooling. Uneven heating and cooling, इसका एग्जैक्ट मीनिंग क्या है मैं बताता हूँ आपको, ठीक है। इसका एग्जैक्ट मीनिंग क्या है, क्योंकि देखिए जहाँ पे आप वेल्डिंग करेंगे, जहाँ पे आप वेल्डिंग करेंगे, सपोज कीजिए कि ये दो मेटल है, ये दो मेटल है, इसी को आपको वेल्डिंग करना है। तो यहाँ पे इलेक्ट्रोड को टच करेंगे यहाँ पे, है ना, उसके बाद क्या करेंगे, इसको मेल्ट करेंगे। ये जो सरफेस है इसको क्या करेंगे, मेल्ट करेंगे। लेकिन इसके मेल्ट करने के दौरान क्या होगा, थोड़ा ध्यान से समझने की कोशिश कीजिए। ये जो आस पास वाला एरिया है ये तो हीट हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, हीट हो जाएगा। लेकिन what about this one, है ना, ये सब क्या होगा, ये सब है जो अभी भी क्या होगा, कूल होगा, है ना। तो क्या देख रहे हैं, अनइवन हीटिंग एंड कूलिंग हो रहा है। इसके कारण क्या होता है, इसमें कुछ रेसिड्यूअल स्ट्रेस है जो डेवलप हो जाता है, कुछ है जो रेसिड्यूअल स्ट्रेस है जो डेवलप हो जाता है, है ना। सो उसके कारण क्या होता है, फटीग स्ट्रेंथ है जो लेस होता है। So welded joints are more brittle, इस पॉइंट को देखिए, इंटरनल स्ट्रेसेस आर डेवलप, इसके कारण क्या हो जाता है, कुछ इंटरनल स्ट्रेस है जो इंड्यूस हो जाता है in the metal due to uneven heating and cooling. Uneven heating and cooling का मतलब मैं समझा दिया, क्योंकि ये जो एरिया है यहाँ पे हीटिंग क्या होगा, ज़्यादा होगा, यहाँ पे हीटिंग क्या होगा, ज़्यादा होगा, लेकिन इस एरिया में क्या होगा, इस एरिया में हीटिंग काफ़ी कम होगा, है ना। तो क्या हो गया, अनइवन हीटिंग हो गया। तो अनइवन हीटिंग के कारण क्या हो जाएगा कि इसमें अनइक्वल स्ट्रेस है जो डेवलप हो जाता है, है ना, इंटरनल स्ट्रेस है जो डेवलप हो जाता है, जो कि क्या है, एक इसका ड्रॉबैक है, है ना, जो इसका क्या है, एक ड्रॉबैक है, क्योंकि हम ये चाहते हैं कि कोई भी मेटल में अनयूजुअल स्ट्रेस है जो डेवलप नहीं हो, है ना। लास्ट पॉइंट देखिए, कहता है welded joints are more brittle, therefore their fatigue strength is less. Fatigue strength is less. Fatigue strength क्या होता था, मैं स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल में फर्स्ट यूनिट में काफ़ी अच्छे से समझाया हूँ, है ना, उसमें ग्राफ बनाकर भी आपको समझाया गया था फटीग और एंड्योरेंस लिमिट के बारे में, है ना। ये क्या होता है, मतलब एक मटेरियल का स्ट्रेंथ है under repetitive load, load under the action of repetitive load, है ना। फटीग यही, फटीग क्या होता है, एक, एक मटेरियल का क्या है, प्रॉपर्टीज है, जो कब देखा जाता है, under the action of repetitive load और under the action of reversal stresses और the under of action of reversal stresses, है ना। सो ये क्या होता है, फटीग होता है। तो बिल्ड, चूंकि बिल्डिंग, बिल्ड, बिल्ड, जो बिल्डिंग मटेरियल है वो क्या होता है, ब्रिटल इन नेचर होता है, वो क्या होता है, ब्रिटल इन नेचर होता है। Welded joints are more brittle, therefore their fatigue strength is less than the members, than the members, than the members का मतलब क्या है, parent metal. Than the members का एग्जैक्ट मीनिंग क्या है, पेरेंट मेटल। पेरेंट मेटल की तुलना में क्या होगा, ये क्या होगा, ब्रिटल होता है, नहीं। इसलिए फटीग स्ट्रेंथ की बात करते हैं तो वेल्डेड ज्वाइंट का जो फटीग स्ट्रेंथ होगा क्या होगा, कम होगा मेटल के तुलना में, ठीक है। तो ये चार है जो आपका डिसएडवांटेज है। तो चार पॉइंट यहाँ पे मैं बता दिया और यहाँ पे आपको बता दिया कितना पॉइंट, टोटल नाइन पॉइंट बता दिया। टोटल कितना पॉइंट बता दिया, नाइन पॉइंट बता दिया, है ना। अब देखिए ये जो क्वेश्चन है आपका एग्जाम में पूछता है, ठीक है, दो बार अभी तक पूछ चुका है। एसएससी जेई का एक क्वेश्चन है, देखिए पूछा हुआ, आपका सेमेस्टर एग्जाम में तो पूछता ही पूछता है, सेमेस्टर एग्जाम में भी पूछता है और आपका कंपटीशन में भी पूछता है, चाहे वो एसएससी जेई हो या इंजीनियरिंग सर्विस हो, वहाँ पर है जो एट मार्क्स में या ट्वेल्व मार्क्स में हमेशा ये क्वेश्चन आता है, इसीलिए इसको इतना डिटेल में है जो मैं डील किया हूँ, है ना। सो देखो what are the advantage and disadvantage of the welded joint. SSC JE two thousand nine का ये पेपर है, ट्वेल्व मार्क्स का, कितना मार्क्स का, 12 मार्क्स का। तो 12 मार्क्स में पूछा है और मैंने आप लोगों को टोटल 13 पॉइंट्स बताया है, टोटल 13 पॉइंट्स है जो बताया है। मान लेते हैं कि एक पॉइंट्स आप भूल भी जाते हैं, फिर भी 8 पॉइंट इधर से लिख दीजिए और 4 पॉइंट इधर से लिख दीजिए। लेकिन सच्चाई यही है कि इसमें से यदि टोटल 6 पॉइंट भी लिख देते हैं और इधर 2 या 3 पॉइंट लिख देते हैं तो भी आपको फुल मार्क्स मिलेगा, तो भी आपको फुल मार्क्स मिलेगा। मतलब एडवांटेज में 5 टू 6 पॉइंट लिख दीजिए और डिसएडवांटेज में 2 टू 3 पॉइंट्स लिख दीजिए तो आपको फुल मार्क्स है जो मिल जाएगा, है ना। ये यही क्या था इसके पीछे का बताने का हमारा मेन मकसद था, ठीक है। तो काफ़ी अच्छे से मैं अपने तरीके से एक्सप्लेन किया हूँ इसको। आप वापस से अगर एक बार में नहीं समझ में आता है तो रिपीट कीजिए, है ना। नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट पे आइए, नेक्स्ट पॉइंट पे आइए तो इसमें क्या है, कुछ एजम्पशन किया गया है। क्या किया गया है, कुछ है जो एजम्पशन किया गया है। अब जैसे हमने रिवेटेड जॉइंट्स को डील किया था तो वहाँ पर भी क्या किया गया था, कुछ एजम्पशन किया गया था, कुछ एजम्पशन किया गया था। यहाँ पर भी है जो कुछ एजम्पशन लिया गया है। अब क्या क्या एजम्पशन है उसको आपको सही तरीके से समझना है, ठीक है। सो फर्स्ट एजम्पशन बोलता है कि welds connecting the various parts are homogeneous, homogeneous होगा, आइसोट्रोपिक होगा एंड इलास्टिक होगा, इलास्टिक एलिमेंट होगा, है ना। हम होमोजीनियस मान के चलते हैं, है ना, मतलब जो भी प्रॉपर्टी होगा वो हर एक पॉइंट पे क्या होगा, सेम होगा, हर एक पॉइंट पे क्या होगा, सेम होगा, मतलब पोजीशन से इंडिपेंडेंट होगा। और आइसोट्रोपिक क्या होगा, किसी पार्टिकुलर डायरेक्शन में क्या होता है, सेम होता है प्रॉपर्टी, उसको क्या बोलते हैं, आइसोट्रोपिक। मतलब हर एक डायरेक्शन में यदि प्रॉपर्टी सेम होगा तो क्या बोलते हैं उसको, आइसोट्रोपिक बोलते हैं, है ना। होमोजे-, होमोजेनियस क्या होता है, कहीं से भी आप मेटल है जो कट कर लें, हर जगह क्या होगा आपका प्रॉपर्टी जिसका सेम होगा। बाकी होमोजीनियस आइसोट्रोपिक के सब क्या होता है, स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल का पार्ट है, वहाँ पर है जो डिटेल में डिस्कस करूंगा, इसको एग्जैक्ट मीनिंग मैं वहाँ पर समझाऊंगा। अभी आपको बस इतना याद रखना है कि बेल्ट, जो welds connecting the various parts होता है वो क्या होता है, होमोजीनियस होता है, आइसोट्रोपिक होता है और इलास्टिक एलिमेंट होता है। इसको हम एजम्पशन लेके चलते हैं। सेकेंड पॉइंट लिखा हूँ कि the parts connected by the weld are rigid, है ना, are rigid and their deformation are neglected. Deformation क्या करते हैं, नेग्लेक्ट, नेग्लेक्ट करते हैं। तो पहले भी बताया था, पहले भी बताया था कि जो मेटल होता है, मतलब जो प्लेट होता है उसको क्या मानते हैं, रिजिड मानते हैं। इसका एग्जैक्ट मीनिंग यही है। थर्ड पॉइंट देखिए, थर्ड पॉइंट कहता है कि only stresses due to external loads are considered and effect of residual stresses stress concentration are neglected, stress concentration are neglected. अब इस स्ट्रेस कंसंट्रेशन को थोड़े बाद में जो डिटेल में डिस्कस कर देंगे, हाँ, है ना। स्ट्रेस कंसंट्रेशन ऑलरेडी आप लोगों को पता है, ठीक है। सो थर्ड एग्जाम्पशन यही है कि रेसिड्यूअल स्ट्रेसेस, रेसिड्यूअल स्ट्रेसेस क्या हुआ, अनइवन हीटिंग के कारण। जैसे यहाँ पे देखिए, इस एरिया में क्या होगा, हीटिंग ज़्यादा होगा, इस एरिया में हीटिंग ज़्यादा होगा, इस एरिया में भी हीटिंग ज़्यादा होगा, लेकिन इधर क्या होगा, हीटिंग कम होगा। इधर जैसे जैसे दूर जाते जाएंगे हीटिंग क्या होता होता जाएगा, कमता जाएगा, है ना। तो अनइवन हीटिंग के कारण क्या होगा, रेसिड्यूअल स्ट्रेस है जो इसमें डेवलप हो जाता है, रेसिड्यूअल स्ट्रेस है जो डेवलप हो जाता है, है ना। तो ये सब चीज़ों को हम नेग्लेक्ट करते हैं, ये सब चीज़ों को क्या करते हैं, हम नेग्लेक्ट करते हैं, है ना।
चलिए अब नेक्स्ट पॉइंट है जो आपका क्या है, नेक्स्ट पॉइंट ऑफ डिस्कशन है type of belts, type of belt, है ना। अभी टाइप ऑफ वेल्ड को भी काफ़ी डिटेल में देखेंगे, क्योंकि यहाँ से 15 से 20 मार्क्स का क्वेश्चन है जो आपका इसका टाइप पूछता है कंपटीशन में और आपका सेमेस्टर में भी पूछता है, है ना, सिक्स टू एट मार्क्स में। सो टाइप ऑफ वेल्ड की बात करते हैं तो सबसे पहला है जो टाइप है butt weld है, सेकेंड वन है फिलेट वेल्ड है, थर्ड वन है जो स्लॉट वेल्ड और प्लग वेल्ड है, है ना। अब देखिए butt weld जो यूज में लेते हैं वो 15% लेते हैं, है ना। फिलेट वेल्ड है जो 80% यूज में लेते हैं और स्लॉट वेल्ड और प्लग वेल्ड है जो 5% यूज में लेते हैं। तो यहाँ से मैं इतना ही समझाना चाह रहा हूँ कि जो जितना जिस रेशियो में यूज ले रहे हैं, मतलब जितना परसेंटेज में इसका यूज ले रहे हैं उसी रेशियो में हम इसको डिस्कशन भी करेंगे और उतना ही इस पे टाइम भी इन्वेस्ट करेंगे पढ़ने में, है ना। इसका मतलब हुआ कि सबसे ज़्यादा टाइम हम किसको देंगे, फिलेट वेल्ड को देंगे। जब हम फिलेट वेल्ड का डिजाइन करेंगे तो वहाँ पर इस, इस सबसे ज़्यादा है जो टाइम इन्वेस्टमेंट करेंगे, है ना। butt weld उसके बाद अभी आज है जो butt weld स्टार्ट करेंगे तो butt weld में उसके बाद टाइम देंगे और सबसे कम टाइम देंगे स्लॉट वेल्ड और प्लग वेल्ड में। इसका मतलब जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो कौन सा है, फिलेट वेल्ड है। तो इस पर आप स्टार लगा लीजिए, है ना। यही है जो सबसे ज़्यादा एग्जाम में पूछता है, फिलेट वेल्ड, है ना। क्यों, क्यों पूछता है, क्योंकि सबसे ज़्यादा यूज में लेते हैं, सबसे ज़्यादा इसको यूज में लेते हैं, इसीलिए सबसे ज़्यादा एग्जाम में इसी यही पढ़ना भी है और इसी से क्वेश्चन भी ज़्यादा आता है, है ना। बट फिर भी butt weld का भी हम लोग डिजाइन, डिजाइनिंग वगैरह करेंगे, है ना। butt weld का भी डिजाइनिंग है जो हम लोग पढ़ेंगे। सो तीन टाइप का हो गया type of weld, butt weld, fillet weld और थर्ड हो गया जिसको स्लॉट वेल्ड बोलते हैं और प्लग वेल्ड बोलते हैं। अब इसको हम वन बाय वन करके देखेंगे कि इसका एग्जैक्ट मीनिंग क्या है, इसका एग्जैक्ट मीनिंग क्या है। तो first of all I am going to discuss butt weld, है ना। butt weld सबसे पहले डिस्कस करेंगे। अब देखो यहाँ पे नोट लिखे हैं, नोट लिखे हैं, कहता है कि butt weld मोस्ट सूटेबल कहाँ पे होगा, कहाँ पे सबसे ज़्यादा सूटेबल होगा है, उसके बारे में मैं लिख रहा हूँ। कहता है it is most suitable for a structure where a smooth flow of stresses is required. कहाँ पे यूज करेंगे, जहाँ पे smooth flow of stress required होगा, जहाँ पे स्मूथ फ्लो ऑफ स्ट्रेस है जो रिक्वायर्ड होगा, उस केस में हम क्या यूज करेंगे, butt weld यूज करेंगे। Second point I have written here, butt weld is mainly designed for direct tension and direct compression. जहाँ पे डायरेक्ट टेंशन लोड लग रहा होगा या डायरेक्ट कंप्रेशन लोड लग रहा होगा, वहाँ पे हम क्या डिजाइन करेंगे, butt weld डिजाइन करेंगे। सबसे पहले इस फिगर में देखिए, इस फिगर में देखिए, सबसे पहले यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या होगा, दो मेटल को जोड़ा गया है, एक मेटल आपका ए है, दूसरा मेटल आपका ए है, है ना। यहाँ पे क्या होगा, दोनों को butt weld से जोड़ा गया है, हाँ, butt weld से क्या किया गया है, इसको जोड़ा गया है। तो यहाँ पे क्या होगा, इधर आपका फोर्स लग रहा होगा और इसमें इधर है जो आपको फोर्स लग रहा होगा। तो यहाँ पे क्या देख रहे हैं, डायरेक्ट टेंशन में है। ये जो दो मेटल है वो क्या है, डायरेक्ट टेंशन में है, है ना। तो यहाँ पे कौन सा वेल्ड यूज करेंगे, यहाँ पे आपका butt weld है जो मोस्ट सूटेबल होगा। butt weld क्या होगा, मोस्ट सूटेबल होगा, ठीक है। अब देखिए यह इस फिगर में भी देख सकते हैं, एक मेटल ए है और दूसरा मेटल क्या है, ए है। इसको क्या बोलते हैं, पेरेंट मेटल। ये सब, ये सबको क्या बोलते हैं, पेरेंट, पेरेंट मेटल, है ना, या मेन मेटल। पेरेंट मेटल हो गया और मेन मेटल। ये देखिए क्या किया गया है, वेल्डिंग किया गया है आपका, ये क्या है, butt weld किया गया है ना, इसको butt weld, इसी को क्या बोलते हैं, butt weld बोलते हैं। जैसे बट जॉइंट पढ़े थे ना रिवेट में, उसी टाइप से है, दोनों क्या है, सेम प्लेन में है ना, दोनों क्या है, सेम प्लेन में है। चलिए अब देखिए यहाँ पे थोड़ा सा और देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए, चूंकि आप बुक, आप अपने कॉपी में तो ये वाला फिगर बनाएंगे, कॉपी में आप ये वाला फिगर बनाएंगे, है ना। ये दोनों तो सिर्फ आपको साइट पे एक्चुअली में कैसे काम करता है इसको दिखाने के लिए आपको मैं इस फिगर को दोनों को मैं यहाँ पे लगाया था, है ना। तो देखिए ये जो दो मेटल है उसको क्या बोलते हैं, बेस मटेरियल बोलते हैं, या तो इसको पेरेंट मटेरियल बोलते हैं, या तो पेरेंट मेटल बोलते हैं या तो बेस मेटल बोलते हैं। और लिख लीजिए, चलिए और देखो लिख लीजिए, इसको क्या बोलते हैं, बेस मेटल भी बोलते हैं, बेस मटेरियल, यही आपका बेस मटेरियल हो गया। इधर भी होगा बेस मटेरियल, नहीं बेस मटेरियल, चलिए इसको क्या बोल दिए, बेस मटेरियल बोल दीजिए, ठीक है। अब देखिए ये क्या है, वेल्ड है, ये क्या है, वेल्ड है। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं इसके अंदर तक वेल्डिंग किया गया, किया गया होगा, है ना, इसके अंदर तक इसको क्या किया गया होगा, वेल्ड किया गया होगा, इस तरह से, इस तरह से इसको वेल्डिंग किया गया होगा, है ना, इस तरह से देखिए ऊपर तक किया गया है ना। अभी ऊपर तक क्यों किया गया है इसका रीजन मैं बताऊंगा अभी, है ना, इसका सारा रीजन है जो आपको बत-, बताऊंगा, है ना, इसलिए थोड़ा पेशेंटली है जो आप सुनिए। अब देखिए इसी में क्या किया गया है, वेल्ड किया गया है ना, इसी को क्या किया गया है, वेल्ड किया गया है। अब देखिए इसके आसपास वाला जो रीजन होगा उसको बोलते हैं हीट अफेक्टेड जोन। इसको क्या बोलते हैं, हीट अफेक्टेड जोन। ये क्या होगा, इस जोन को क्या बोलेंगे, हीट अफेक्टेड जोन बोलेंगे, है ना। और दो जो सरफेस होगा उसको क्या बोलते हैं, फ्यूजन फेस बोलते हैं। उसको क्या बोलते हैं, फ्यूजन फेस बोलते हैं, है ना। आगे भी इसको देख लेंगे। क्योंकि वेल्डिंग करने के बाद पह-, पहले आप क्या बनाएंगे, पहले आप इस तरह से ग्रुप बनाएंगे, पहले इस तरह से क्या बनाएंगे, ग्रुप बनाएंगे। अब ग्रुप डिफरेंट टाइप का होता है, इसको अभी हम डिस्कस कर देंगे। इस टाइप से आप क्या बनाएंगे, ग्रुप बनाएंगे। इसी में फिर क्या बोलेंगे, इसको वेल्ड मटेरियल को आप फिलअप करेंगे, है ना। तो ये जो फेस होता है, ये जो फेस होता है, इस फेस को क्या बोलते हैं, इसी फेस को बोलते हैं फ्यूजन फेस।
F U S I O N, fusion face बोलते हैं इसको। इसको क्या बोलते हैं, फ्यूजन फेस बोलते हैं, है ना। इसको डिटेल में भी और आगे देखेंगे। दूसरी बात कि इसके आसपास वाला जो जोन होगा वो क्या होगा, काफ़ी ज़्यादा हीट से अफेक्टेड होगा। जैसे मैं बताया यहाँ पे ये जो जोन होगा क्या होगा, हीट अफेक्टेड होगा। ये जो जोन दिख रहा है आपको ये क्या होगा, हीट अफेक्टेड जोन होगा, है ना, हीट अफेक्टेड जोन होगा, हीट अफेक्टेड जोन होगा, ठीक है। यहाँ पर भी होगा, यहाँ पर भी होगा, इधर ये वाला जो जोन होगा ये सब क्या होगा, ये सब हीट अफेक्टेड होगा, क्योंकि आसपास वाला में हीट क्या होगा, ज़्यादा जल्दी गेन करेगा, है ना, ज़्यादा जल्दी गेन करेगा, इसीलिए इसको बोलते हैं हीट अफेक्टेड जोन, है ना। दूसरी बात अब सुनिए, ये जो पोर्शन है इसको बोलते हैं, ये जो पोर्शन है यहाँ से ये वाला पोर्शन यहाँ से लेके यहाँ तक ये वाला, मतलब जितना मेटल का क्या है विथ है, जितना मेटल का क्या है थिकनेस है, इसको बोलते हैं थ्रोट। क्या बोलते हैं इसको, थ्रोट, इसको बोलते हैं थ्रोट, है ना। इसका नाम दिया गया है थ्रोट, है ना, थ्रोट थिकनेस, इसको क्या बोलते हैं, थ्रोट थिकनेस, है ना। अब देखिए, सो इसको तो मैंने बोल दिया थ्रोट थिकनेस, है ना। तो ये सब आपका क्या है, छोटा छोटा टर्मिनोलॉजी है जो आपको याद रखना होगा कि बेस मटेरियल क्या होता है, फ्यूजन फेस क्या होता है, है ना, और ये बीच में क्या भरा गया है आपको, वेल्ड मेटल भरा गया है। यहाँ पे क्या है, वेल्ड मेटल को भरा गया है, है ना। तो butt weld का कहाँ यूज करेंगे, जहाँ पे डायरेक्ट टेंशन और डायरेक्ट कंप्रेशन लग रहा होगा, डायरेक्ट टेंशन और डायरेक्ट कंप्रेशन लग रहा होगा, वहाँ पे क्या यूज करते हैं, butt weld यूज करते हैं। तो ऑब्जेक्टिव के लिए याद रखना है सब, है ना। दूसरी बात कि जहाँ पे स्ट्रे का, स्ट्रेस का जो फ्लो होगा क्या होगा, यूनिफॉर्म होगा, मतलब यूनिफॉर्म फ्लो होगा। स्ट्रेस का क्या होगा, यूनिफॉर्म फ्लो होगा, वहाँ पे क्या यूज करेंगे, butt weld यूज करेंगे। नेक्स्ट देखिए आगे एक टर्म आया है रेनफोर्समेंट, एक टर्म आया है आपका रेनफोर्समेंट, है ना। अब रेनफोर्समेंट होता क्या है, देखिए यहाँ पे इस पोर्शन को अभी मैं क्या बोला था, इस पोर्शन को, इस पोर्शन को मैं बोला था थ्रोट, क्या बोला था इसको, इस पोर्शन को मैं बोला थ्रोट, इसको मैं थ्रोट बोला, है, इसको मैं थ्रोट बोला, ठीक है। हम्म, इसको मैं थ्रोट बोला। अब देखिए ये जो एक्सेस पार्ट है, मैं इसको अब ग्रीन से दिखा रहा हूँ, इसको मैं कलर चेंज करके दिखा रहा हूँ ताकि आपका ये जो एक्सेस पार्ट है, इतना हमने ज़्यादा वेल्डिंग किया है, इतना हमने क्या किया है, ज़्यादा वेल्डिंग किया है। जो एक्सेस मेटल है, एक्सेस वेल्ड मटेरियल है, है ना, इसका नाम दिया ये जो पार्ट, देखो मैं ग्रीन से इसको हैच कर रहा हूँ, ए वाला पार्ट है ना, ए वाला पार्ट, ये जो ग्रीन से हैच किए हैं इसको बोलते हैं रेनफोर्समेंट। क्या बोलते हैं इसको? रेनफोर्समेंट, है ना, इसको बोलते हैं रेनफोर्समेंट, ठीक है। अब देखिए इसको काफ़ी अच्छे से समझना, यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आता है ना, एसर्शन रीजन में भी आता है। अगर हायर आप कंपटीशन का एग्जाम देंगे बाद में यूपीएससी इंजीनियरिंग सर्विस वगैरह के, तो यहाँ से आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी बहुत पूछता है। सबसे पहली बात कि आपका माइंड में आएगा कि सर रेनफोर्समेंट होता क्या है, यही तो आपके दिमाग में आएगा ना, तो उसको डिफाइन करते हैं वो क्या होता है। कहता है it is the extra weld metal, it is the extra weld metal which makes the throat dimension at least 10% greater than the thickness of welded material, thickness of welded material, है ना। थिकनेस ऑफ वेल्डेड मटेरियल का मतलब क्या हुआ, 10% greater than the thickness of welded material, मतलब ये जो थ्रोट है, जो थ्रोट है, है ना, यही एक्चुअल में क्या है, वेल्डिंग मटेरियल है। तो इसका 10% है जो हम एक्सेस लेते हैं, 10% है जो एक्सेस है जो प्रोवाइड करते हैं यहाँ पे, एक्सेस प्रोवाइड करते हैं यहाँ पे, है ना। क्यों प्रोवाइड करते हैं इसका रीजन मैं दूंगा अभी। कहता है, फिर से मैं रिपीट करता हूँ, it is the extra weld material, क्या है, एक्स्ट्रा वेल्ड मटेरियल है, which makes the throat dimension at least 10% greater than the thickness of the weld material, thickness of the weld material, है ना। कहने का मतलब है कि सपोज कीजिए ये आपका टेन एम एम है, ये क्या है आपका टेन एम एम है, है ना, ये आपका टेन एम एम है, ठीक है। तो इसका 10% है जो आपका क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे प्रोवाइड करना पड़ेगा, है ना। इसका 10% क्या होगा, यहाँ पे आपको प्रोवाइड करना पड़ेगा, नहीं तो यानी रेनफोर्समेंट इस केस में कितना देंगे, वन एम एम देंगे, है ना, वन एम एम देंगे, नहीं क्या होगा रेनफोर्समेंट कितना होगा, वन एम एम होगा इस केस में। इसको मैं यहाँ पे रब कर देता हूँ, एग्जाम्पल के तौर पर एक समझाने के लिए ले लेते हैं, कितना हो जाएगा ये वन एम एम हो जाएगा, है ना। ये फिक्स नहीं है, है ना, ये वैल्यू तो चेंज होगा ना, मान लीजिए 20 है 30 है तो चेंज हो, चेंज होगा, देखेंगे बाद में डिजाइन में इसका, है ना। सो फर्स्ट पॉइंट क्लियर हो गया, it is the extra weld metal which makes the throat dimension at least 10% greater than the thickness of the weld material. Now come to the next point, come to the next point. Next point क्या बोलता है, नेक्स्ट पॉइंट बोलता है कि reinforcement makes the butt weld stronger for static load, static load और एक्सियल लोड, स्टैटिक लोड और एक्सियल लोड, है ना। ये जो एक्स्ट्रा मटेरियल यूज किए हैं ये आपको क्या करेगा, इसको मतलब स्ट्रॉन्ग करेगा। क्या करेगा इसको? स्ट्रॉन्ग करेगा, नहीं इसको क्या करेगा? स्ट्रॉन्ग करेगा। इसको क्या बनाएगा? स्ट्रॉन्गर बनाएगा। तो सेकंड पॉइंट यही लिखें कि reinforcement makes the butt weld stronger for static load और एक्सियल लोड, स्टैटिक लोड और एक्सियल लोड। थर्ड पॉइंट देखिए, थर्ड पॉइंट बोलता है कि reinforcement make weaker the joint, है ना। अब देखिए ये स्ट्रॉन्गर भी बनाता है और वीकर भी बनाता है, इस बात पे डिपेंड करता है कि लोडिंग का कंडीशन क्या है, मतलब आप लोड है जो किस टाइप का लगा रहे हैं। अगर स्टैटिक लोड लगा रहे हैं, ध्यान से सुनना है, अगर आप स्टैटिक लोड लगा रहे हैं तो डेफिनेटली ये क्या करेगा? स्ट्रॉन्ग करेगा। ये क्या करेगा? ज्वाइंट को स्ट्रॉन्ग करेगा। लेकिन यदि आप यदि रिपीटेटिव लोडिंग लगा रहे हैं, मतलब वाइब्रेशन वगैरह लगा रहे हैं, उस केस में क्या करेगा? ये वीक करेगा। वो कैसे करेगा उसको मैं एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। कहता है reinforcement make weaker the joint when structure is subjected to repetitive और वाइब्रेट और vibrating load because high concentration may develop in the reinforcement, may develop in the reinforcement. ठीक है, कहने का मतलब है कि अंडर रिवर्सल स्ट्रेस लोड के अंदर क्या होगा, ये रिवर्सल लोड के अंदर क्या होगा, ये अच्छा से काम नहीं करेगा, मतलब ज्वाइंट को क्या बना देगा, वीक बना देगा। क्यों? देखो ध्यान से, ये जो रेनफोर्समेंट का एरिया क्या है, काफ़ी कम होगा। रेनफोर्समेंट का एरिया क्या होगा, काफ़ी कम होगा। और स्ट्रेस बराबर क्या होता है, लोड अपॉन एरिया, यहीं से डील करेंगे, है ना। अचानक से यदि बहुत ज़्यादा लोड लगा देते हैं और एरिया क्या है, काफ़ी कम है, तो क्या हो जाएगा, स्ट्रेस का वैल्यू अचानक क्या हो जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा, क्योंकि इसका एरिया क्या है, बहुत कम है, है ना, इसका एरिया बहुत कम है, ठीक है। और अचानक यदि लोड लगाते हैं, है ना, वाइब्रेशन लोड क्या होता है, सडन लगता है, ठीक है। उस तरह से रिपीटेटिव लोडिंग, रिपीटेटिव लोडिंग मतलब, मतलब अंडर रिवर्सल ऑफ स्ट्रेसेस, मतलब टेंशन कंप्रेशन, टेंशन कंप्रेशन यदि बार बार इस पे लगाया जाए, चूंकि एरिया इसका काफ़ी कम है, तो क्या होगा, यहाँ पे स्ट्रेस कंसंट्रेशन आने का एक डर रहेगा, है ना, मतलब अचानक से स्ट्रेस का वैल्यू क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। सो इसका एग्जैक्ट मीनिंग यही है, कहता है reinforcement make weaker the joint when structure is subjected to repetitive vibrating, vibrating load because high concentration may develop in the reinforcement, high concentration may develop in the reinforcement. चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट कहता है कि reinforcement on the weld is ignore in calculating the stresses. ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पॉइंट आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। <coughs> ये पॉइंट आपका इंपॉर्टेंट इसलिए है कि जब हम डिजाइन करेंगे वहां पे, क्योंकि डिजाइन में हम क्या लेंगे, आपका साइज ऑफ वेल्ड लेंगे, साइज ऑफ वेल्ड है जो कंसीडर करेंगे, इसी को क्या बोलते हैं, साइज ऑफ वेल्ड, है ना। थ्रोट थिकनेस को क्या बोलते हैं, साइज ऑफ वेल्ड। सो वहां पे इसका जो थिकनेस, एक्स्ट्रा जो थिकनेस आ रहा है वो हम कंसीडर नहीं करेंगे, वो है कंसीडर नहीं करेंगे। So reinforcement on the weld is ignored in calculating the stresses.
मतलब इसका जो एक्सेस थिकनेस है, है ना, वो हम, वो हम जब स्ट्रेस का कैलकुलेशन कर रहे होंगे डिजाइन में, वहाँ पे कंसीडर नहीं करेंगे, वहाँ पे कंसीडर नहीं करेंगे। तो सर कितना करेंगे, सिर्फ थ्रोट थिकनेस के बराबर करेंगे, इतना ही करेंगे, सिर्फ इतना ही करेंगे, इसी से हमको मतलब रहेगा, है ना। एक्सेस पार्ट से हमें कोई मतलब नहीं रहेगा, है ना। इसका एग्जैक्ट मीनिंग यही है कि the reinforcement on the weld is ignored in calculating the stresses, है ना। आपको ऑप्शन में कंसीडर, कंसीडर लिख देगा तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, वो गलत हो जाएगा जब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इसे पूछेगा तो, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, नेक्स्ट क्या बोलता है। अब हमें पढ़ना है टाइप ऑफ वेल्ड के बारे में। किसके बारे में, टाइप ऑफ वेल्ड के बारे में। यहाँ दिख नहीं रहा तो कोई बात नहीं, मैं बोल देता हूँ टाइप ऑफ वेल्ड्स के बारे में। कितने टाइप का butt weld होता है, है ना, टाइप ऑफ butt weld. हम अब देखने जा रहे हैं टाइप ऑफ butt weld. किसका टाइप देखने जा रहे हैं, types of butt weld. अब देखिए टाइप ऑफ butt welds की जब बात करते हैं तो ये वेरियस टाइप का है, है ना, ये वेरियस टाइप का है। क्या हो सकता है, ये दोनों मेटल है, ये दोनों क्या है, मेटल है। चलो मैं कलर चेंज कर देता हूँ। ये दोनों क्या है आपका, मेटल है, मेटल वन मेटल टू। तो दोनों का जो फेस हो सकता है वो स्क्वायर हो सकता है, जहाँ जैसे यहाँ पे क्या है, स्क्वायर है, है ना। दोनों का फेस ऐसा भी हो सकता है कि सिंगल बेवेल्ड हो सकता है, सिंगल बेवेल्ड। बेवेल्ड मतलब, मतलब ये टैपर्ड होगा, इस तरह से देखिए क्या है, टैपर्ड है, है ना। एक पार्ट क्या है, टैपर्ड है, तो इसको सिंगल बेवेल्ड बोल दिए। मतलब एक मेटल को क्या कर दिया, टैपर्ड कर दिया, तो इसको सिंगल बेवेल्ड बोल दिए। ये सब type of butt, butt weld है, butt weld का ये सब क्या है, टाइप है, इसको ध्यान से देखना है, है ना। Second, second thing double bevelled. Double bevelled में क्या होगा, डबल बेवेल्ड में क्या होगा, हाफ इधर से बेवेल्ड कर दिया और हाफ इधर से कर दिया, है ना, हाफ इधर से कर दिया और हाफ इधर से कर दिया, तो इसी को क्या बोल दिया, डबल बेवेल्ड, ठीक है। एक साइड तो आपका क्या है, स्मूथ है। Second thing single V butt weld joint, single V butt weld joint, तो क्या हो गया, एक भी टाइप का शेप बना दिए, एक भी टाइप का क्या कर दिए, शेप बना दिए, है ना, तो इसको क्या बोल दिए, सिंगल भी बट ज्वाइंट बोल दिए। आगे देखिए डबल भी भी हो सकता है, एक भी नीचे से आ गया, एक भी आपका बॉटम से आ गया और एक भी आपका टॉप से आ गया, तो इसको डबल भी बोल दिए। नेक्स्ट देखिए, है ना, क्लोज्ड स्क्वायर, है ना, ये दोनों मेटल क्या हो गया, काफी पास पास रख के इसको वेल्ड कर दिया गया, है ना। Next one is single J, इसको जस्ट है जो याद रखना है। सिंगल जे ये कैसा है, एबीसीडी का लेटर जे की तरह है, एबीसीडी का लेटर जे की तरह दिखता है, इसीलिए इसको सिंगल जे बोल दिए। डबल जे भी हो सकता है, डबल जे भी हो सकता है, ये देखिए डबल जे है, ये क्या है, डबल जे हो सकता है। सिंगल यू सिर्फ क्या होगा, ए वाला यू होगा, टॉप वाला। डबल यू यदि होगा तो ऊपर से भी होगा और नीचे से भी होगा। तो ये सब टाइप ऑफ butt weld है जो एग्जाम में आपको लिखना होगा, है ना, ये सब नाम है जो आपको याद रखना होगा, ठीक है। One two three four five six seven eight nine and ten, है ना। यानी butt weld टोटल टेन टाइप का हो गया। ये आपको याद रखना पड़ेगा, सबको नाम है जो याद रखना पड़ेगा और रफली है जो आपको फिगर भी बनाना पड़ेगा, है ना। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए कहता है, अब यहाँ पे देखिए जो मेट, जो हम वेल्ड मटेरियल, जो वेल्ड मटेरियल डिपॉजिट कर रहे हैं दोनों मेटल के, दोनों मेटल को जोड़ने के लिए, है ना, उसका कंप्लीट पेनिट्रेशन भी हो सकता है और इनकम्प्लीट पेनिट्रेशन भी हो सकता है। अब ये कंप्लीट पेनिट्रेशन कब हो सकता है, इनकम्प्लीट पेनिट्रेशन कब हो सकता है, ये टाइप ऑफ butt weld पे डिपेंड करेगा, है ना, कि कौन सा आपने butt weld है जो एडॉप्ट किया है। जैसे कंप्लीट पेनिट्रेशन किस केस में होगा, double U double V double J, double U double V और डबल जे के केस में क्या होगा, कंप्लीट पेनिट्रेशन होगा। आप सोचिए थोड़ा सा, इस केस में देखिए मेटल क्या होगा, वेल्ड मटेरियल यहाँ भी फिल अप होगा, यहाँ पर भी फिल करेंगे और यहाँ पर भी फिल करेंगे, तो हम क्या बोलेंगे कि कंप्लीट क्या हो गया, पेनिट्रेशन हो गया, कंप्लीट पेनिट्रेशन हो गया, मतलब एक एंड से लेके दूसरा एंड तक हो गया, तो हम क्या बोल देंगे, कंप्लीट पेनिट्रेशन बोल देंगे। नहीं, क्या बोलेंगे इसको, कंप्लीट पेनिट्रेशन बोल देंगे। फिर कहता है इनकम्प्लीट पेनिट्रेशन कब होगा, इनकम्प्लीट कंप्लीट पेनिट्रेशन क्या होगा, सिंगल यू वी और जे में, इस सब में क्या होगा, इनकम्प्लीट पेनिट्रेशन होगा। जैसे यहाँ पे देखिए ये क्या है, सिंगल भी है, तो आप जब वेल्ड, वेल्ड है जो आप यहीं तक ऐड करेंगे, है ना, यहीं तक आप क्या करेंगे, वेल्डिंग मटेरियल को इसमें डिपॉजिट करेंगे, नहीं, इसीलिए इसको क्या बोल दिए, इसको बोल दिए सिंगल we butt weld, है ना, सिंगल we butt weld. उसी तरह से सिंगल यू में भी होगा, है ना, ये देखिए ये सिंगल यू का एग्जाम्पल है, उस तरह से सिंगल जे में भी होगा। तो ये तो था टाइप ऑफ butt weld के बारे में, है ना। अब देखिए नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे इसका डिजाइन। नेक्स्ट क्लास में क्या पढ़ेंगे, डिजाइन पढ़ेंगे butt weld का, है ना, और उस पर न्यूमेरिकल भी करेंगे। तो नेक्स्ट क्लास है जो और इम्पोर्टेंट हो जाएगा, तो नेक्स्ट क्लास है जो आपको अटेंड करना है। चलिए एक चीज मैं और बता दूं कि कंप्लीट पेनिट्रेशन और इनकम्प्लीट पेनिट्रेशन दोनों में क्या होगा, साइज ऑफ वेल्ड है जो अलग-अलग होगा, वो हम डिजाइन में देख लेंगे। कहाँ देखेंगे, डिजाइन में देखेंगे। तो काफ़ी डिटेल में है जो डिस्कस किया गया है, मैं आशा करता हूँ कि आप लोग को काफ़ी अच्छे से समझ में आया होगा। कल हम देखेंगे design of butt weld और उस पर न्यूमेरिकल, है ना। So this is all about today session. I hope all of you have enjoyed. So thank you for watching, all the best, जय हिंद, है ना। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।